नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ दिनों से एक खबर बहुत ज़्यादा सुनने में आ रही है कि देश में कोयला खत्म हो रहा है, जिससे जल्दी ही देश जो है अंधेरे में डूबने वाला है, क्योंकि कोयले से ही जो है बिजली बनती है, तो कोयला ख़त्म होने पर बिजली का उत्पादन नहीं हो पाएगा। दोस्तों, भारत में कोयला आधारित पावर प्लांट चलाने वाली कंपनियाँ अभी भी प्रमुख रूप से देसी कोयले का ही इस्तेमाल करती थी और ये सारा कोयला अपने ही देश में इस्तेमाल होता था, यानी हम कभी भी जो है बाहर से कोयला आयात नहीं करते। सरकार की तरफ से कहा जा रहा है कि देश में बिजली की खपत बढ़ने से कोयले में जो है कमी आ गई है, जिसकी वजह से बिजली का उत्पादन नहीं हो पा रहा है और यही कारण है कि बिजली की डिमांड जो है पूरी नहीं हो पा रही है। दोस्तों, देश की मीडिया हमें सिर्फ गुमराह करने का काम करती है। मीडिया कभी भी हमें पूरी बात सच्चाई के साथ में नहीं बताती है। ये सही है कि देश में हर दिन बिजली की मांग बढ़ रही है, लेकिन ये भी एक सच्चाई है कि देश में कोयला भी ज़्यादा मात्रा में बनाया जा रहा है, यानी देश में कोयले की कमी बिल्कुल भी नहीं है। देश में जितना कोयला चाहिए उतना मौजूद है। लेकिन अब सवाल आता है कि जब देश में पर्याप्त मात्रा में कोयला है तो बिजली का संकट क्यों बना हुआ है? देश की राजधानी दिल्ली में कोयले की कमी बताई जा रही है, बिहार और राजधानी जैसी स्टेट में भी कोयले की कमी बताई जा रही है। पहले आप कोयले की कमी का खेल समझिए। देश में सबसे ज़्यादा कोयला बनाती है सरकारी coal company Coal India Limited. ये कंपनी केंद्र सरकार के अधीन काम करती है। केंद्र सरकार ने कोल इंडिया लिमिटेड को सख्त निर्देश दिए हैं कि वह किसी भी गैर भाजपा सरकार के राज्यों को कोयला नहीं देगी और कोयले की कमी बताएगी। इससे क्या होगा कि भाजपा से अलग जो भी पार्टियां हैं या जो भी सरकारें हैं वो कोयले की कमी के मुद्दे को देश के सामने लाएंगी। इससे देश के लोगों को लगेगा कि देश में जो है कोयले की कमी हो रही है। आने वाले दिनों में कोयले की कमी के मुद्दे को सबसे ज़्यादा हवा दी जाएगी और सबसे ज़्यादा प्रचारित किया जाएगा। और इस सब के पीछे की एक वजह है। वजह यह है कि कोयला और बिजली की कमी दिखाकर बिजली विभाग को बेचने की तैयारी चल रही है। बिजली विभाग को खरीदने के लिए देश की नौ कंपनियों ने फॉर्म फिल कर दिए हैं जो बोली लगाएंगी। इन कंपनियों में अडानी और अंबानी की कंपनियों के साथ में टाटा की कंपनी भी शामिल है। देश की सरकार बाकी सरकारी कंपनियों की तरह ही बिजली विभाग को बेच रही है, यानी धीरे-धीरे हर एक सरकारी कंपनी को बेचकर देश को खोखला करने की तैयारी चल रही है। और हद तो इस बात की है कि बिजली विभाग को 100% के आधार पर बेचा जा रहा है। अगले एक दो महीने में बिजली विभाग का भी प्राइवेटाइजेशन हो जाएगा और फिर बिजली के दामों में भी आग लगने वाली है। आज जो बिजली 8 से 10 रुपये पर यूनिट मिल रही है, वही बिजली आने वाले समय में 25 से 30 रुपये पर यूनिट हो जाएगी।
प्राइवेट कंपनियां जमकर आम आदमी से मनमाना चार्ज वसूलेंगे। जो आम आदमी आज दो वक्त की रोटी का जुगाड़ नहीं कर पा रहा है, वो कल को बिजली कैसे खरीद पाएगा? भाजपा सरकार के आंकड़ों के हिसाब से देश में जो है 80 करोड़ से ज़्यादा लोग ऐसे हैं जो दो वक्त की रोटी का जुगाड़ नहीं कर पाते हैं। अब सोचने वाली बात यह है कि जो आदमी दो वक्त की रोटी का जुगाड़ नहीं कर पाता है, वो बिजली कैसे खरीदेगा, कैसे अपने बच्चों को पढ़ाएगा और कैसे अपने परिवार का पेट पालेगा।